दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं और ये बड़ी खबर उज्जैन से है, जहां पर भ्रष्टाचारी महिला टीआई को रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि लोका लोकायुक्त ईओडब्ल्यू द्वारा भ्रष्ट अधिकारियों कर्मचारियों पर लगातार कार्रवाई की जा रही है। Madhya Pradesh के हर जिले से इस तरह की कार्रवाई सामने आ रही है। आगर मालवा जिले में उज्जैन लोकायुक्त ने बड़ी कार्रवाई की है। टीम ने जिले के कानड़ थाने की महिला टीआई को उनतीस हजार की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। आरोप है कि टीआई ने एक सटोरिये से जुए और सट्टा चलाने के एवज में रिश्वत मांगी थी और महिला टीआई ने रिश्वत मांगी। जो जानकारी मिल रही है उसके हिसाब से कानड़ निवासी रितेश राठौर ने उज्जैन लोकायुक्त में शिकायत की थी और आवेदन का सत्यापन किया गया तो जो शिकायत थी वो सही पाई गई। आगर मालवा जिले के कानड़ थाना टीआई मुन्नी परिहार उस वक्त सट्टा चलाने का दबाव बना रही, उस पर सट्टा चलाने का दबाव बना रही थी और हर महीने बीस हज़ार रुपये की रिश्वत मांग रही थी। पिछले महीने की बाकी नौ हज़ार की रकम के लिए वो प्रेशर डाल रही थी और जैसे ही उनतीस हज़ार की रिश्वत टीआई ले रही थी, उज्जैन लोकायुक्त की टीम ने उन्हें रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। तो बड़ी कार्रवाई उज्जैन लोकायुक्त की टीम द्वारा उनतीस हजार की रिश्वत लेते हुए महिला टीआई को ट्रैप किया गया है। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। Madhya Pradesh के प्राइवेट कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है। शिवराज सरकार ने उनके हित के लिए एक योजना सोची है। उनके निजी क्षेत्र के छोटे उद्योगों के कर्मचारियों को हर महीने पाँच पाँच हजार इंसेंटिव देने की तैयारी Madhya Pradesh सरकार कर रही है। Madhya Pradesh के युवाओं को नौकरी देने वाली कंपनी को बैंक लोन पर दो प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने इसके लिए बैठक ली और बैठक में सहमति के बाद इसके लिए प्रस्ताव भी तैयार किया गया है, जिसे जल्द ही कैबिनेट में पेश किया जाएगा। अगर ऐसा होता है, इन तमाम प्रस्तावों को मंजूरी मिलती है और सारा कुछ ठीक रहता है, तो Madhya Pradesh पहला राज्य होगा जो इस तरह का काम करेगा। प्राइवेट कर्मचारियों को पाँच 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 हजार का इंसेंटिव दिया जाएगा। चौथी बार सत्ता में आने से ही शिवराज सरकार का फोकस युवाओं और रोजगार पर बना हुआ है। एक के बाद एक ऐलान किए जा रहे हैं, फिर चाहे वो सरकारी कर्मचारियों के लिए हो और अब प्राइवेट कर्मचारियों के लिए ये बड़ा फैसला Madhya Pradesh सरकार द्वारा लिया गया है। प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है और कैबिनेट से मंजूरी के बाद प्रदेश के प्राइवेट कर्मचारियों को हर महीने पाँच पाँच हजार रुपये इंसेंटिव देने की तैयारी Madhya Pradesh सरकार कर रही है।
दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.